हेलो बच्चों, कक्षा 10 के राइटिंग पार्ट में Sandesh lekhan आता है तो आज हम लोग Sandesh lekhan पढ़ेंगे बहुत शॉर्ट तरीके से और बहुत आसान तरीके से। Sandesh lekhan उन लेखों को कहते हैं जिसमें शुभकामनाएं, पर्व त्योहार और विशेष अवसरों पर संदेश दिए जाते हैं। शब्द सीमा कितनी होती है? 30 से 40 शब्दों की सीमा होनी चाहिए उसमें। अगर आपके exam में दिया हुआ है शब्द तो आप उसके हिसाब से लिखेंगे, वरना आप 30-40 शब्द मतलब आप 3 से 4 पंक्तियों में अपने संदेश को खत्म कर देंगे। संदेश लंबे नहीं होते, छोटे होते हैं। Sandesh lekhan क्या होता है अभी शॉर्ट में समझ लीजिए। संदेश शब्द की उत्पत्ति संस्कृत भाषा के शब्द से हुई है। इसका अर्थ होता है खबर प्राप्त करना या कोई समाचार प्राप्त करना। तो कोई भी समाचार, कोई भी खबर को हम संदेश कह सकते हैं। जब किसी परिस्थिति में कोई व्यक्ति किसी कारणवश अपनी बात या जानकारी दूसरों तक सीधे नहीं पहुंचा सकता, तब वह व्यक्ति अपनी बात या जानकारी या समाचार खबर को संदेश के जरिए दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाता है। संदेश एक ऐसा साधन है जिसके द्वारा जानकारी किसी व्यक्ति विशेष या किसी समूह को दी जाती है। हम वन टू वन भी देते हैं संदेश या बहुत सारे लोगों को भी एक साथ संदेश दे सकते हैं। संदेश लिखित भी हो सकता है, मौखिक भी हो सकता है, बोल के भी हो सकता है, अच्छा संदेश भी हो सकता है, सुखद और दुखद भी हो सकता है। संदेश व्यक्तिगत यानी पर्सनल, मेरा अपना पर्सनल भी हो सकता है और मैं सामूहिक रूप से बहुत सारे लोगों को भी दे सकता हूँ। संदेश में खास बात क्या ध्यान रखनी है, आप किसी भी काल का प्रयोग कर सकते हैं। आप वर्तमान काल में भी लिख सकते हैं, भूतकाल में भी लिख सकते हैं, भविष्य काल में भी लिख सकते हैं। उसमें आपको काल की चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। औपचारिक, अनौपचारिक मतलब ऑफिशियल संदेश भी हो सकता है, भाई कोई सूचना देनी हो, और अनऑफिशियल हमारी कोई घरेलू सूचना भी हो सकती है। अनौपचारिक संदेश जिसमें कोई व्यक्तिगत संदेश होता है, अनौपचारिक इनफॉर्मल, हम अपने घर वालों को, लोगों को, मोहल्ले वालों को कोई दे सकते हैं। औपचारिक कोई ऑफिशियल लेटर हो जिसमें कि कोई सरकारी कार्यवाही की जा रही हो या सार्वजनिक रूप से जैसे सरकार कोई सूचना दे तो वो वो औपचारिक हो गया। तो ये औपचारिक अनौपचारिक दोनों हो सकते हैं। आजकल संदेश के बहुत सारे माध्यम हैं। आज तो हम व्हाट्सएप पे दे लेते हैं, एसएमएस के जरिए दे लेते हैं, email, Facebook, Twitter, social media, internet, सब किसी भी तरह से हम संदेश दे सकते हैं। लेकिन संदेश लिखने का एक तरीका होता है बच्चों। अभी ये प्रकार कितने होते हैं? शुभकामना संदेश, कोई अच्छी बात हो गई, कोई खुशखबरी है तो हम शुभकामनाएं, ब्लेसिंग्स, अपनी गुड ब्लेसिंग्स दे देते हैं, किसी के अच्छे के लिए मंगल कामना कर लेते हैं। पर्व त्योहार है तो हम happy Diwali, happy Holi, happy birthday ये भी कर देते हैं। शोक संदेश, कहीं किसी की मृत्यु हो गई तो हम शोक संदेश देते हैं, उसके लिए दुख प्रकट करते हैं, ऐसा संदेश भी देते हैं। या हमें किसी की मृत्यु का समाचार लोगों को देना है तो भी हम एक संदेश देते हैं। फिर व्यक्तिगत पर्सनल भी हो सकता है, सामाजिक संदेश जो सरकार सबको देती हो या सबके हित में हो, जनहित में जारी, ऐसा संदेश भी हो सकता है। तो संदेशों के बहुत प्रकार होते हैं, साथ ही साथ मिश्रित संदेश भी होते हैं। जैसे वर्तमान समय में चल रही कोरोना महामारी से संबंधित कोई जानकारी, अभी कोई जैसे कोरोना की जानकारियां थी तो वो कैसी थी, वो मिश्रित थी, मतलब व्यक्तिगत भी थी, सार्वजनिक भी थी, सुखद भी थी और दुखद भी थी, तो वो मिश्रित संदेश था। कुछ भी ऐसा हो उससे मिश्रित संदेश दे सकते हैं।
अभी संदेश लिखते समय आपको किन बातों का ध्यान रखना पड़ेगा, ये बातें Important है। प्रभावशाली होना चाहिए, आकर्षक होना चाहिए। सबसे पहले संदेश की सीमा रेखा जैसे बॉक्स या गोले के अंदर लिखा जाना चाहिए। संदेश लिखते समय आपको एक बॉक्स जरूर बनाना है और आप पहले एक पेज पर, नए पेज पर Sandesh lekhan, सबसे ऊपर बोल्ड लाइन में Sandesh lekhan लिखेंगे। उसके बाद आप किस बात पर संदेश लिख रहे हैं, प्रश्न का शॉर्ट लिख देंगे, एक बॉक्स बनाएंगे और उसमें संदेश लिखेंगे। पर ऊपर Sandesh lekhan लिखना आवश्यक है बच्चों, ये प्रारूप है। संदेश की शुरुआत में संदेश शब्द अवश्य लिखना चाहिए। उसके बाद दिनांक, समय आदि को लिखा जाता है। डेट और टाइम, ये दो चीजें लिखी जाती हैं। फिर मुख्य विषय जो हो वो लिखना चाहिए और अंत में लिखने वाले का नाम अवश्य होना चाहिए। Sandesh lekhan की शब्द सीमा 30 से 40 शब्दों के बीच होती है, यानी 3 से 4 पंक्तियां बस। अगर किसी संदेश में चित्रों की जरूरत पड़े तो आप चित्र भी बना सकते हैं। कोई शायरी, दोहा, श्लोक लिखना पड़े तो वो भी आप लिख सकते हैं। संदेश सरल और संक्षिप्त होना चाहिए। कैसा होता है संदेश हमारा? शॉर्ट एंड क्रिस्प होता है और उसमें इधर उधर की बातें नहीं की जाती, विषय से संबंधित बात ही लिखी जाती है। अभी आपको प्रारूप देखना है, औपचारिक और अनौपचारिक दोनों के लिए क्या क्या होता है जरूरत। बॉक्स बनाया संदेश के लिए, ऊपर लिखा संदेश, फिर लिखा दिनांक, डेट, समय, फिर संबोधन, किसको लिख रहे हैं, महोदय, महोदया, पिताजी, माताजी या जनता, भारतीय जनता या भारत के नागरिक, कुछ भी संबोधन। फिर विषय, और विषय में आप क्या लिखेंगे, जो भी विषय हो उसके बारे में अपना दो संदेश, दो लाइन लिखेंगे और नीचे अपना नाम लिख देंगे। डेट, टाइम, विषय और नाम, बस। और बीच में दो या तीन पंक्तियों में आपका संदेश आ जाना चाहिए। और ये बनेगा किसमें लिखेंगे, ब्लॉक में। अभी यहाँ कुछ उदाहरण देख लीजिए। स्वतंत्रता दिवस के शुभ अवसर पर देशवासियों के लिए एक संदेश लिखें। अब स्वतंत्रता दिवस है, सबके लिए है और देशवासियों यानी सार्वजनिक है ये, तो आप क्या लिखेंगे, ऊपर लिखेंगे Sandesh lekhan, कॉपी के सबसे ऊपर बोल्ड लाइन पर। बच्चों ये जो पंक्ति ऊपर वाली बोल्ड लाइन होती है आपकी जो exam कॉपी होगी उसमें भी आप यहाँ पर पहले लिखेंगे Sandesh lekhan, उसके बाद नीचे एक लाइन छोड़ करके यहाँ लिखेंगे जो भी आप जिस बारे में आप संदेश लिख रहे हो प्रश्न से ढूंढ करके, स्वतंत्रता दिवस के शुभ अवसर पर देशवासियों के लिए संदेश। उसके बाद नीचे यहाँ पर आप ब्लॉक बनाएंगे और उसके अंदर फिर से लिखेंगे स्वतंत्रता दिवस पर शुभकामना संदेश। स्वतंत्र हेडिंग होगी, बीच में शीर्षक स्वतंत्रता दिवस के लिए शुभकामना संदेश शीर्षक, फिर साइड में डालेंगे दिनांक, जो दिनांक है 15 अगस्त 2024, समय लिख देंगे 7 बजे सुबह का समय होगा। समस्त देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आइए स्वतंत्रता दिवस के शुभ अवसर पर हम सब मिलकर देश के चहुमुखी विकास के मार्ग पर अग्रसर करने का दृढ़ संकल्प लेंगे, लेते हैं। और प्रधानमंत्री, आप अपनी भाषा में सरल शब्दों में लिखें, लेकिन बस आपको सिर्फ दो लाइनें तीन लाइनों में लिख देना है। मुख्य क्या है, शीर्षक, डेट, टाइम और संदेश और नीचे प्रधानमंत्री। अगर प्रधानमंत्री द्वारा दिया जा रहा है तो प्रधानमंत्री, अगर आप अपने स्कूल में दे रहे हैं तो आपका नाम होगा। दूसरा, जन्मदिन के शुभ अवसर पर संदेश, बिल्कुल वैसे ही ऊपर लिखेंगे Sandesh lekhan, जन्मदिन के शुभ अवसर पर संदेश लिखें, प्रश्न लिख दीजिए। फिर ब्लॉक बनाएंगे, ब्लॉक में शीर्षक सेंटर में लिखेंगे जन्मदिन पर शुभकामना संदेश। अब आपको अगर ये पंक्तियां इस तरह की आपको याद, तुम जियो हजारों साल, साल के दिन हो पचास हजार, ऐसा आप लिखना चाहें तो ठीक है, नहीं तो आपकी मर्जी, मत लिखें। आप लिखें, लेफ्ट में लिखेंगे दिनांक, डेट डाल दीजिए, समय आप पाँच बजे लिख रहे हैं, छह बजे लिख रहे हैं, आठ बजे लिख रहे हैं, वो लिख दीजिए। और फिर लिखेंगे प्रिय, संबोधन किसको लिख रहे हैं, प्रिय छोटे भाई आपको आपके जन्मदिन पर हार्दिक शुभकामनाएं। मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ या करती हूँ कि आप निरोग लंबी आयु प्रदान करें, आप अपने जीवन में वो हर मुकाम हासिल करें जो आप चाहते हैं। आप अपनी भाषा में लिखें, भगवान तुम्हें सभी सफलता दे, हर जगह सफलता दे, exam में अच्छे नंबर आए, या आप कुछ भी लिखना चाहें। और अपना नाम लिख दें, गीतिका, राम, मोहन, जो भी लिखना हो। तीसरा उदाहरण Sandesh lekhan का उदाहरण, शोक संदेश है मान लीजिए, तो क्या करेंगे, ब्लॉक बनाएंगे, ऊपर लिखेंगे श्लोक शोक संदेश, ऊपर लिखेंगे Sandesh lekhan, फिर ब्लॉक के अंदर शीर्षक लिखेंगे शोक संदेश, डेट डालेंगे, समय डाल देंगे और फिर उसके बाद लिखना शुरू करेंगे। अत्यंत दुख के साथ आप सभी को सूचित किया जाता है कि मेरी पूज्य दादी माँ श्रीमती, जो भी नाम हो उनका, उनका आज स्वर्गवास हो गया है और पंद्रह तारीख को इतने बजे उनके लिए हम सभी प्रार्थना करेंगे, तो आप सब हमारे घर पर आएं, हमारे निवास स्थल पर आएं। निवास स्थल का आप एड्रेस देना चाहें तो वो भी दे दें। कृपया इसी सूचना को व्यक्तिगत बुलावे की मान्यता प्रदान करें, या ये लिख सकते हैं आप इसी सूचना को बुलावा समझें। शोकाकुल परिवार, यानी शोक में डूबा परि, पूरा परिवार। आप अपने मन से लिखिए, यहाँ जो लिखा है ये तो किताबी भाषा है, आप अपने मन से शोक संदेश दे सकते हैं। दिवाली, दीपावली के शुभ अवसर पर संदेश, ऊपर Sandesh lekhan, ब्लॉक बनाया, शीर्षक में लिखा दिवाली के शुभ अवसर पर शुभकामना, दिवाली की रात आई है, खुशियों की सौगात लाई है, आज लग रहा है ऐसा जैसे सितारों की बारात आई है। ये इस तरह की पंक्तियां आप बना सकते हैं बच्चों, अपने आप बना सकते हैं। नहीं बना सकते कोई बात नहीं, डेट डालिए, टाइम डालिए। आप सभी क्षेत्रवासियों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। इस दीपावली पर माँ लक्ष्मी आप सभी के घरों में सुख समृद्धि, धन दौलत, वैभव, शांति लेकर आए। मुख्यमंत्री, अब ये मुख्यमंत्री जी की तरफ से होगा। अगर आप अपने भाई बहनों को भेज रहे हैं तो आप अपना नाम लिख दीजिए। तो ये Sandesh lekhan है और बहुत आसान है, और ये जितने पांच नंबर का जो आता है ये आपको पूरे नंबर दिलाएगा। तो बच्चों यहाँ पर Sandesh lekhan समाप्त होता है, बहुत आसान है। थोड़ी सी बातों का ध्यान रखेंगे, शॉर्ट लिखेंगे, जो ज़रूरी बातें हैं वो लिखेंगे, अपनी मात्राओं की शुद्धि का ध्यान रखेंगे और ब्लॉक बनाना ज़रूरी है।
ऊपर संदेश लिखना जरूरी है, Sandesh lekhan जरूरी है, शीर्षक जरूरी है, डेट और टाइम लिखा जाता है। अगर किसी पर्सनल लिख रहे हैं तो व्यक्तिगत आप कोई संबोधन दे सकते हैं, वरना आप सीधे शुरू कर सकते हैं। तीन चार लाइनों में अपना संदेश लिखिए और नीचे संदेश भेजने वाले का नाम होगा और Sandesh lekhan नए पेज पर लिखा जाएगा, किसी भी आधे लिखे पेज पर आप नहीं लिखेंगे। और नीचे अगर जगह बच रही छोड़ दीजिए उस जगह को, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। बहुत मोटी कॉपी मिलती है आपको, आप दूसरी कॉपी भी ले सकते हैं, पर कॉपी में गंदा काम बिल्कुल नहीं करेंगे। बच्चों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले पार्ट के साथ। Good bye.